नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Digitaltyari में। मैं सौरभ भारती आप सभी का हार्दिक स्वागत करता हूं। दोस्तों, रेलवे का जो एग्ज़ाम होने वाला है उसके पुराने क्वेश्चन पेपर हम लोग सॉल्व कर रहे थे। प्लेटफॉर्म जो बुक है उसी को बुक को हमने आधार बनाया है और उसमें जो पुराने पेपर्स के सॉल्यूशन दे रखे हैं उसी को हम डिजिटली आपके सामने प्रस्तुत कर रहे हैं। अभी रिसेंटली हमने एक पूरा सेशन कंप्लीट किया था और आज से हम जो सेशन शुरू करने वाले हैं उसमें पर्टिकुलर ग्रुप डी के लिए, जो ग्रुप डी का पेपर होता है ना, उसके अंदर जो एग्जामिनेशन क्वेश्चन पूछे गए थे उनकी हम बारी बारी से बात करेंगे। तो देखिए, आज का जो हमारा पेपर है ये 17/9/2018 को शिफ्ट वन में आयोजित किया गया था। बात समझ रहे हैं? और आपने देखा होगा तो ग्रुप डी सीबीटी लिखा होता है। ग्रुप डी सीबीटी यानी कंप्यूटर बेस्ड एग्जामिनेशन। बात समझ रहे हैं? कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट भी आप कह सकते हैं। तो ये ग्रुप डी का पेपर है और अभी कंटिन्यू मैं आपको ये सारे पेपर कराऊंगा। उसके बाद जो एएलपी है यानी कि असिस्टेंट लोको पायलट है उसको भी हम ले लेंगे। बात समझ रहे हैं? और उससे पहले जो एक जनरल ड्यूटी के लिए पेपर होता था उसके मैं आपको लगभग लगभग 1800 क्वेश्चन करवा चुका हूं। तो देखिए दोस्तों, पहला क्वेश्चन ले रहे हैं आज हम। जब किसी पिंड पर असंतुलित बल लागू किया जाता है तब तक इसकी में निरंतर परिवर्तन होता रहता है। देखो, मैंने आपको ये पढ़ाया भी था, हमने जो नॉर्मल क्लासें की थी उसमें मैंने आपसे कहा था आप अगर किसी पिंड पे लगातार बल लगाते रहेंगे तो उसकी स्थिति में या उसकी आकृति में परिवर्तन हो सकता है, यानी कि उसकी जो चाल है वो लगातार परिवर्तित होती रहेगी। किसी पिंड पर असंतुलित बल लागू किया जाता है जब तब तक इसकी चाल में निरंतर परिवर्तन होता रहता है। अगर आपको किसी की चाल यानी चाल समझते हो ना आप, उसकी वेलो डिस्टेंस अपॉन टाइम है ना, तो बिल्कुल ठीक था सी चाल। ट्रैफिक को नियंत्रित करने के लिए रोबोट का उपयोग करने वाला भारत का पहला शहर, देखिए ये इंदौर शहर है। इंदौर अभी पिछले दो बार से भारत के अंदर स्वच्छता के अंदर सबसे पहले स्थान पर भी रह रहा है। विवादित फिल्म पद्मावत में अलाउद्दीन खिलजी का निर्माण किसने आ, का किरदार किसने निभाया था? ये तो अपने को अच्छे से आता होगा। अलाउद्दीन का किरदार रणवीर सिंह ने और रावल रतन सिंह का किरदार शाहिद कपूर ने निभाया था। उस व्यक्ति को चुने जो इस एक समान समूह से संबंधित नहीं है। देखिए, Albert Einstein, Thomas Edison, Virat Kohli, Alexander Graham Bell, ये तीनों साइंटिस्ट है, जबकि विराट कोहली क्या है, एक क्रिकेटर है, तो बिल्कुल इससे अलग हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए, जब कोई वस्तु वृत्तीय पथ पर गति करती है तो घूर्णन करती हुई वस्तु पर केंद्र की ओर लगने वाला बल क्या कहलाता है? देखो, किसी वृत्ताकार पथ के अंदर गति करने वाली वस्तु के ऊपर टुवर्ड्स the centre, केंद्र की तरफ जो बल लगता है इसको अपन बोलते थे अभिकेंद्रीय बल, यानी कि centripetal force. Whenever an object revolves around a circle, then the force it's pulling inside circle is known as centripetal force. और जो बाहर की तरफ धक्का देता है उसे हम बोलते हैं अपकेंद्रीय बल या सेंट्रीफ्यूगल फोर्स। बिल्कुल ठीक है, अभिकेंद्रीय बल। नेक्स्ट देखिए, निम्न में से किसे पर्वतों की रानी के नाम से जाना जाता है? देखिए ये थोड़ा सा आ, ऐसा सवाल है, थोड़ा कंट्रोवर्शियल हो सकता है। कई लोगों ने ऊटी के बारे में सुना है, मनाली के बारे में सुना है, बट जो क्वीन ऑफ हिल्स के नाम से जाना जाता है ना, वो कोडई कनाल को जाना जाता है। बात समझ रहे हैं? कई लोग इसमें ऊटी भी बताते हैं, दार्जिलिंग भी बताते हैं, बट अकॉर्डिंग टू जो ये पेपर हुआ था उसमें जो आंसर की ने आंसर माना था वो कोडई कनाल को माना था, तो अपन भी स्टिक टू द आंसर रहेंगे। नेक्स्ट देखिए, कोडई कनाल तमिलनाडु में भाई। हाँ, which of the following animal is warm blooded. कुछ क्वेश्चन अपनी जो बुक है प्लेटफॉर्म उस वो इंग्लिश में दे रखे हैं तो हमने तो सीधा वहीं से लिया है, बट मैं आपको थोड़ा ट्रांसलेट कर देता हूँ। Which of the following animal is warm blooded, ऐसा कौन सा जानवर है जो गर्म खून वाला है? कैसा है? गर्म खून वाला। तो देखो फिश, क्रोकोडाइल, टॉड या पिजन, है ना। तो इसमें से आपको पता ही है, देखिए तो तीनों ही जलीय जीव है, फिश, क्रोकोडाइल और टॉड, जबकि पिजन यानी कि कबूतर जो है ये एक पक्षी है और पक्षियों में अधिकांशतः गर्म खून वाले ही पक्षी पाए जाते हैं। नेक्स्ट देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा जानवर पराध्वनि उत्पन्न कर सकता है? देखो पराध्वनि को इंग्लिश में बोलते हैं अल्ट्रासोनिक वेव्स या अल्ट्रासाउंड, है ना। तो एक्चुअली जो 20,000 हर्ट्ज से ज्यादा फ्रीक्वेंसी का साउंड होता है ना, उसी को पराध्वनि बोलते हैं अपन। और ये पाई पोइसिस नाम का एक जानवर है जो अल्ट्रासाउंड जो है इसको अल्ट्रासोनिक साउंड जो है वो उत्पन्न कर सकता है। निम्न में से कौन सा विकल्प उस लवण का उदाहरण है जिसके जलीय विलयन का मान पीएच सेवन से कम होता है? अच्छा, यानी कि जो एसिडिक है भाई, पीएच अगर सेवन से कम है तो उसको अपन एसिडिक या अम्लीय बोलेंगे। तो देखो अमोनियम क्लोराइड यानी कि NH4Cl है ना, ये एक ऐसा यौगिक है, एक कंपाउंड है जिसको पानी में आप घोलेंगे तो फिर उसका पीएच जो है सात से कम आएगा, यानी कि एसिडिक रहेगा। नेक्स्ट देखिए, which union minister has launched power tax India scheme to boost power loom sector? देखिए ये पावर लूम सेक्टर का मतलब है हथकरघा, हथकरघा नहीं हो तो हैंडलूम हो जाता है, ठीक है। पावर लूम को बेसिकली यार पावर लूम ही कहा जाता है हिंदी में, इसके लिए कोई शब्द नहीं है। इसके लिए क्या है, पहले क्या होता था, ये जो चरखे चलाए जाते थे ना, हाथ से चलाए जाते हैं तो हैंडलूम है, और अगर पावर से यानी कि बिजली से चलाए जाते हैं तो इनको पावर लूम कहते हैं। भारत के अंदर और ज्यादा बढ़ावा देने के लिए इस सेक्टर को स्मृति ईरानी जो है यह है, इन्होंने पावर टैक्स इंडिया स्कीम जो है को बूस्ट करने इसके लिए जागरूक करने के लिए फंड जारी किए थे। नेक्स्ट देखें, दयानंद सरस्वती निम्न में से किस मिशन के संस्थापक थे? दयानंद सरस्वती याद ही होगा आपको, आर्य समाज। 1875 में आर्य समाज की स्थापना इन्होंने मुंबई में की थी। वैसे उस समय बंबई था, मुंबई लिख देते हैं अपन।
How many water molecules are present in one molecule of washing soda? Washing soda या जिसको आप धावन सोडा बोलते हो, है ना भाई, इसका जनरल फॉर्मूला होता है Na2CO3। ये आपका कौन सा सोडा है? वॉशिंग सोडा। पर ये आधा फॉर्मूला है, इसके साथ टेन एच टू ओ भी होता है। दस मॉलिक्यूल किसके होते हैं? पानी के भी होते हैं। तो यहाँ पे अपना आंसर क्या हो जाएगा? टेन हो जाएगा। नेक्स्ट देखो, the flexibility in plant is due to tissue. देखो प्लांट्स जो है ना, शुरुआत के अंदर जब वो लगना शुरू होते हैं तो आपने देखा होगा उनके अंदर बड़ी फ्लेक्सिबिलिटी होती है, एकदम तना होते ही स्ट्रांग नहीं हो जाता है, है ना, स्टेम हाथों हाथ नहीं होता है। उनके अंदर ये कॉलेनचिमा नाम के जो टिश्यूज होते हैं ये प्लांट को फ्लेक्सिबिलिटी प्रदान करते हैं। नेक्स्ट देखिए, निम्नलिखित में से कौन से तत्व का रासायनिक प्रतीक लैटिन भाषा से लिया है? वैसे तो कई सारे लिए गए, पर इसमें देखें तो आयरन, आयरन का है Fe, carbon C, chlorine Cl, aluminium Al। इसमें से आप देखिए आयरन, ठीक है, आयरन का Fe है, आई से शुरू भी नहीं हो रहा है, तो Fe रिप्रेजेंट करता है फेरस को। लैटिन भाषा के अंदर फेरस का मतलब लोहा हुआ करता था, इसीलिए अपन ने यहाँ पे Fe ले लिया। नेक्स्ट देखो, the fertilized egg the zygote gets implanted in the, देखो कृत्रिम गर्भाधान का आपने नाम सुना होगा, इन विट्रो फर्टिलाइजेशन वगैरह, जिसमें जो एग होता है, है ना, मादा से लिया जाता है, उसको लेबोरेटरी के अंदर ही जो है निषेचित कर दिया जाता है, है ना, उसके बाद उसको ट्रांसप्लांट किया जाता है यूट्रस के अंदर, यानी कि इसको बोलते हैं गर्भाशय, हिंदी में बोलते हैं गर्भाशय, है ना। चलो नेक्स्ट देखो, निम्नलिखित में से किस अभिक्रिया में ऑक्सीजन हवा में मुक्त होती है? ठीक है, वाष्पोत्सर्जन, प्रकाश संश्लेषण। आगे आंसर फोटोसिंथेसिस, प्रकाश संश्लेषण। देखो फोटोसिंथेसिस में क्या होता है कि सूर्य की ऊर्जा का प्रयोग करके पेड़ पौधे अपना भोजन बनाते हैं और इस प्रक्रिया के अंदर ऑक्सीजन को वो लोग रिलीज करते हैं। नेक्स्ट देखिए, धातु ऑक्साइड और हाइड्रोजन का निर्माण करने के लिए निम्नलिखित में से कौन सी धातु वाष्प के साथ अभिक्रिया करती है? देखो एल्यूमिनियम धातु जो है, एल्यूमिनियम H2O से क्रिया करके एल्यूमिनियम हाइड्रोक्साइड बना लेती है और साथ में क्या करती है, हाइड्रोजन गैस को रिलीज करती है। इसकी इक्वेशन जो मैंने लिखी थी रिएक्शन, वो ये है कि आप एल्यूमिनियम को हाइड्रोजन से सॉरी पानी से रिएक्ट कराइए तो AlOH का होल थ्राइस, यानी कि एल्यूमिनियम हाइड्रोक्साइड बनेगा और साथ में क्या होगा, ये हाइड्रोजन गैस रिलीज होगी। नेक्स्ट देखिए, generally the valency of electropositive element, ये पूछ रहा है कि जनरली धनात्मक आयनों की संयोजकता कितनी होती है। वैलेंसी को बोलते हैं संयोजकता। अब धनात्मक आयन है, इसका मतलब है वो कितने इलेक्ट्रॉन देने की क्षमता रखता है, कितने इलेक्ट्रॉन को वो त्याग कर सकता है ना, कितने इलेक्ट्रॉन लूज कर सकता है। तो आपने देखा होगा जनरली प्लस वन, प्लस टू और प्लस थ्री, ये तीन संयोजकताएं होती है। हाँ, बहुत रेयर चांस है जब प्लस चार तक भी ये जाता है। एक क्रोमियम होता है उसमें प्लस सेवन तक भी वो जा सकता है, पर जनरल क्या होता है वन, टू एंड थ्री, तो plus one, plus two and plus three. तो ये जनरली क्या होता है, इलेक्ट्रोपॉजिटिव एलिमेंट्स जो होते हैं उनकी वैलेंसी होती है। नेक्स्ट देखें, कौन सा न्यूटन की गति के तीसरे नियम का उदाहरण है? भाई पहले तो तीसरा नियम क्या है कि जब कभी भी बल लगाया जाता है तो उतना ही बल उसकी विपरीत दिशा में वापस लगता है। Every action has equal and opposite reaction. तो देखो ऐसा कहाँ हो रहा है, जब बस अचानक चलती है तो यात्रियों को पीछे की ओर धक्का लगता है, नहीं ये तो लॉ ऑफ इनर्शिया है, जड़त्व का नियम है। रॉकेट लॉन्च करना, हाँ ये बिल्कुल ठीक है। जब कभी भी रॉकेट को लॉन्च किया जाता है तो जितने प्रेशर से गैसें नीचे दबाव लगा रही हैं उतना ही फोर्स से आपका रॉकेट ऊपर की तरफ उठता है। नेक्स्ट देखिए, a type of reproduction in which a part of plant body develop into a new individual. Actually ये आपने देखा होगा, इसको बोलते हैं कलम लगाना। ये खास करके गुलाब के पौधे के साथ बहुत होता है। उसके आप एक डंडी को लीजिए, ऐसे काटिए और उसको जमीन में रोप दीजिए, वो कुछ दिन में वो पौधा बन जाता है। ऐसे और भी कई सारे पादप होते हैं। इसे वेजिटेटिव प्रोपोगेशन कहा कहा जाता है, वृद्धि प्रवर्धन कहा जाता है इसे, हिंदी में कहते हैं इसे वृद्धि प्रवर्धन, है ना, वेजिटेटिव प्रोपोगेशन, कलम लगाने वाली जो विधि है ना। सिनेमा के क्षेत्र में सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन के लिए प्रतिवर्ष एकेडमी अवार्ड ऑस्कर का आयोजन किस देश में होता है? हॉलीवुड लॉस एंजल्स में है। लॉस एंजल्स कहाँ है? यूएसए में, और वहीं पर इसका आयोजन किया जाता है। नेक्स्ट देखिए, सप्तवर्षीय युद्ध किन दो देशों के बीच लड़ा गया था? ये बड़ा फेमस वॉर है यार सप्तवर्षीय युद्ध। ये 1756 से 1763 के बीच में लड़ा गया था, इंग्लैंड और फ्रांस के बीच में। जहां जहां पर भी इंग्लैंड और फ्रांस थे, चाहे अपने देशों में, उसके अलावा जहां उनकी कॉलोनीज थी, जैसे अमेरिका में, भारत में, वहां पे इंग्लैंड और फ्रांस के बीच में युद्ध शुरू हो गया था। पृथ्वी का द्रव्यमान कितना है, मास ऑफ अर्थ कितना है? ये फिक्स है, six into ten to the power twenty four K G, six into twenty to power twenty four K G, बिल्कुल फिक्स क्वेश्चन है ये। Which of the following country has the longest coast line in the world? Coast line होता है तटरेखा। किस देश की तटरेखा सबसे लंबी है? देखिए आपने कनाडा देश का नाम सुना होगा, कनाडा की तटरेखा जो है वो सबसे लंबी है। इनकी आप कैपिटल देख लो, कनाडा की राजधानी है ओटावा, ऑस्ट्रेलिया की राजधानी है कैनबरा, इंडोनेशिया की राजधानी है जकार्ता, नॉर्वे की राजधानी है ओस्लो। ठीक है, राजधानी याद रखा करो, कभी कभी सवाल आ जाते हैं इसमें से। नेक्स्ट देखो, in which of the following media does sound travel the fastest? ध्वनि तरंगे सबसे तेज कौन से माध्यम में चलती है? ठीक है, तो आपको याद होगा कि भाई ध्वनि तरंगे जो हैं वो हमेशा आ, माध्यम की आवश्यकता रखती है। उन ध्वनि तरंगों को यानी साउंड वेव्स को चलने के लिए मीडियम चाहिए, सॉलिड, लिक्विड, गैस कुछ भी हो सकता है। जितना ज्यादा मीडियम डेंस है, जितना ज्यादा मीडियम के पार्टिकल्स पास पास में है, उतना साउंड तेजी से ट्रेवल करेगा। तो सबसे ज्यादा पास में किसके होते हैं? सॉलिड के होते हैं ना। सबसे ज्यादा डेंस कौन सा होता है? सॉलिड होता है। इसलिए ध्वनि का सर्वाधिक वेग कहाँ मिलेगा अपन को? सॉलिड में मिलेगा। कई बार स्टेनलेस स्टील भी ऑप्शन में आता है, तो ध्यान रखना।
वह पुरस्कार कौन सा है जो श्रमिकों को उनके विशिष्ट प्रदर्शन, नवाचार क्षमता, उत्पादक और प्रदर्शन के क्षेत्र में असाधारण साहस और मानसिक तत्परता में उत्कृष्ट योगदान के लिए दिया जाता है? देखो ये श्रम है यानी कि लेबर्स को दिया जाता है, तो ये एक मई को लेबर डे जब होता है ना, उस समय ये श्रम पुरस्कार सरकार द्वारा दिया जाता है, बाकी का कोई मतलब ही नहीं था। भारतीय संसद का उच्च सदन अपर हाउस किसे कहा जाता है? अपर हाउस। तो हमारे पास देखो दो हाउस है, एक है अपर हाउस, एक है लोअर हाउस। अपर हाउस कहा जाता है राज्यसभा को, उच्च सदन, और लोअर हाउस यानी कि निम्न सदन कहा जाता है किसको? लोकसभा को। ठीक है, चलो नेक्स्ट। सत्यव्रत कादियान निम्न में से किस खेल से संबंधित है? इनका आपने नाम सुना हो, इन्होंने कॉमनवेल्थ खेलों के अंदर मेडल जीता हुआ है। सत्यव्रत कादियान कुश्ती खेल से संबंध रखते हैं ये। नेक्स्ट देखें, which of the following can exist in solid, liquid and gaseous form. निम्न में से ऐसा कौन है जो ठोस, द्रव और गैस तीनों अवस्थाओं में उपस्थित हो सकता है? तो देखो अपने पास जो ये अधातु होते हैं ना, नॉन मेटल्स, अधातु नॉन मेटल्स, ठीक है, जिसके अंदर सोडियम, मैग्नीशियम, सोडियम वगैरह आते हैं, मैग्नीशियम तो धातु है, ये सब नॉन मेटल्स जो है ना आपको सॉलिड भी मिलेगा, लिक्विड भी मिलेगा और गैस में भी मिलेगा। नेक्स्ट देखो, किसी क्षैतिज पावर लाइन के एकदम नीचे के बिंदु पर चुंबकीय क्षेत्र की दिशा क्या होगी जिसमें पश्चिमी छोर से देखे जाने पर धारा पूर्व से पश्चिम की ओर प्रवाहित होती दिखती है? देखो इस क्वेश्चन को देखो आप, ये क्या कह रहा है एक बार कि आपके पास मान लीजिए कोई कंडक्टर है, कोई वायर है, है ना, अपन ऐसा बना लेते हैं एक, जैसे वो बनाते हैं नॉर्मल कॉइल बनाते हैं, ये एक कोई कॉइल है और इस कॉइल के अंदर जो करंट की डायरेक्शन है ना, मान लो ये ईस्ट यानी कि पूर्व और ये वेस्ट यानी कि पश्चिम है, ठीक है। करंट कैसे आ रही है? पूर्व से पश्चिम की ओर, पूर्व से पश्चिम की ओर, इस तरह से करंट जा रही है। तो एक लॉ था यार, आपने अगर कभी पढ़ा हो उसमें तो एक राइट हैंड थंब रूल भी था, पर एक लॉ था कि मान लीजिए अगर आपका जो ये अंगूठा है, अंगूठा ये आपको करंट की डायरेक्शन बताता है, तो जो आपकी ये रोटेटेड फिंगर है ये आपको बताएगी कि मैग्नेटिक फील्ड किस तरफ होगा। जैसे आप यहाँ पे अगर इसको रख के देखें तो ये डायरेक्शन किस तरफ है, इस तरफ जा रहा है अंगूठा, यानी कि मैग्नेटिक फील्ड किस तरफ लगेगा, मैग्नेटिक फील्ड हमेशा, मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन होगी नीचे की तरफ। अब नीचे की तरफ का मतलब है पहले ये नीचे जाएगा और फिर वहां से वापस ये ऊपर आएगा, यानी कि ये इस तरीके से रोटेट करेगा। भाई मैग्नेटिक फील्ड हमेशा कैसे बनता है, ऐसे सर्कल में बनता है ना, है ना, इसके चारों तरफ बनेगा मैग्नेटिक फील्ड। तो अगर आप देखें तो ये डायरेक्शन कैसी है, इस तरह से डायरेक्शन है, है ना, नीचे से ऊपर की तरफ आ रहा है। एक डायरेक्शन होती है कि ऊपर से नीचे की तरफ जाएगा, तो नीचे से ऊपर की तरफ जा रहा है। आप मुझे बताओ ये कैसा है, क्लॉकवाइज है कि एंटी क्लॉकवाइज है? ये आपका कैसा है, एंटी क्लॉकवाइज।
ठीक है। और एंटी क्लॉकवाइज को अपन बोलते हैं वामावर्त। क्या बोलते हैं? वामावर्त। तो इसका सही आंसर होगा थर्टी का बी, वामावर्त या एंटी क्लॉकवाइज, ठीक है। तो दोस्तों ये हमारे इस पेपर का आखिरी सवाल था। नेक्स्ट पेपर में वापस से मिलते हैं, और आपकी कोई समस्या हो तो आप मुझे ज़रूर कमेंट करके बताएं, ज़रूर आंसर करूंगा। मिलते हैं वापस नेक्स्ट पेपर में, धन्यवाद।
Please like, share, subscribe Digital Tyari.